नमस्कार। कहा जाता है कि इस आधुनिक दुनिया में विकास का दूसरा नाम expressway होता है। मतलब कि जिस देश में जितने ज़्यादा expressway होंगे वह देश उतनी ही तेज़ी से विकास भी करेगा, क्योंकि यह expressway सिर्फ आने जाने के लिए सुविधा नहीं देते, बल्कि जहाँ जहाँ से यह expressway निकलते हैं उन हर क्षेत्र का विकास यह expressway सुनिश्चित कर सकते हैं। और अगर हम बात करें भारत के बारे में, और अगर भारत में कोई expressway बन रहा है और वह expressway अगर एक से ज़्यादा राज्यों को पास करता है तो समझ लीजिए कि ऐसे expressway के अपने अलग फ़ायदे हो सकते हैं। और आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे ही expressway के बारे में बात करने जा रहे हैं जो आने वाले समय में उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल के लिए एक वरदान साबित होगा। जी हाँ, हम बात करने वाले हैं gorakhpur siliguri expressway के बारे में। तो उम्मीद है कि आप इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखेंगे। इसके अलावा अगर आप ऐसे वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में हम ऐसा कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए बढ़ते हैं आगे। मेरा नाम है पंकज और आप देख रहे हैं Indian youth. सही मायने में देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का पूर्वांचल, बिहार राज्य और पश्चिम बंगाल राज्य तीनों ऐसी जगह हैं जो व्यापारिक मामले में एक दूसरे पर बेहद ज़्यादा निर्भर करती हैं। लेकिन अभी उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल से पश्चिम बंगाल के बीच में कोई सीधी सड़क नहीं है, जिस कारण उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल से पश्चिम बंगाल की दूरी तय करने में एक दिन से ज़्यादा का समय लग जाता है। जबकि प्रस्तावित gorakhpur siliguri expressway इन तीनों राज्यों मतलब कि उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल की दूरी घटाकर मात्र 600 किलोमीटर से भी कम की कर देगा, जिसे 5 से 6 घंटों में तय किया जा सकेगा। और इसी आवागमन की सुविधा को देखते हुए उत्तर प्रदेश को एक नए ग्रीनफील्ड expressway की सौगात मिलने जा रही है, जिसका फायदा उत्तर प्रदेश के साथ साथ बिहार और पश्चिम बंगाल को भी होगा। और सही मायने में देखा जाए तो इसका सबसे ज़्यादा फायदा बिहार राज्य को ही होने वाला है, क्योंकि यह expressway शुरू तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से हो रहा है, लेकिन इसका सबसे बड़ा हिस्सा उत्तर बिहार के अंदर होगा। आपको बता दें कि इस expressway की कुल लेंथ लगभग 650 किलोमीटर की होगी, जिसमें यह यूपी के अंदर लगभग 80 किलोमीटर तक फैला होगा। और वहीं अगर हम बात करें बिहार की तो बिहार के अंदर यह लगभग 450 किलोमीटर तक फैला होगा। बात करें पश्चिम बंगाल की तो पश्चिम बंगाल में यह अप्रॉक्स 120 किलोमीटर तक की लेंथ में फैला होगा। और इस तरह यूपी बिहार होते हुए पश्चिम बंगाल के siliguri तक इस expressway का निर्माण किया जाएगा। इसलिए यह ग्रीनफील्ड expressway उत्तर बिहार के लिए लाइफलाइन साबित होगा। बिहार और यूपी और पश्चिम बंगाल के बीच न केवल आवागमन आसान होगा, बल्कि व्यापार के नए रास्ते भी इससे खुलेंगे। केंद्र सरकार ने इस expressway के निर्माण की सहमति तो दे दी है और अब इसकी डीपीआर रिपोर्ट भी तैयार की जा रही है। यह बात हम सब बड़े अच्छे से जानते हैं कि expressway के मामले में बिहार अभी काफ़ी ज़्यादा पीछे है, लेकिन जब यह expressway पूरी तरह बनके तैयार हो जाएगा तो बिहार के विकास में यह expressway एक नई जान डाल सकेगा। आपको बता दें कि प्रस्तावित expressway गोरखपुर से शुरू होकर बिहार के गोपालगंज में प्रवेश करेगा। इसके बाद सीवान, छपरा, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, सहरसा, पूर्णिया, किशनगंज होते हुए siliguri तक जाएगा।
इस expressway का पूरा हिस्सा ग्रीनफील्ड होगा, मतलब कि किसी भी पुरानी सड़क को इस expressway में नहीं जोड़ा जाएगा। क्योंकि यह बात हम बड़े अच्छे से जानते हैं कि expressway पर गाड़ियों की रफ्तार 100 किलोमीटर प्रति घंटे से ज़्यादा की होती है और यह तभी संभव हो पाता है जब expressway का रूट बिल्कुल सीधा हो। और इसी को ध्यान में रखते हुए इस पूरे expressway का अलाइनमेंट इस तरह से तैयार किया जाएगा कि यह expressway Gorakhpur से सीधे siliguri तक जुड़ जाए। और आपको बता दें कि यह प्रोजेक्ट एक बेहद बड़ा प्रोजेक्ट होगा और इसमें कॉस्ट सेविंग को ध्यान में रखते हुए इस पूरे expressway को आबादी से हटाकर बनाया जाएगा ताकि जमीन अधिग्रहण में कोई समस्या ना हो और कम लागत में जमीन अधिग्रहण का कार्य हो सके। इस expressway के निर्माण के साथ साथ उत्तर प्रदेश में आवागमन को और आसान करने के लिए इस expressway को यूपी में गोरखपुर आजमगढ़ लिंक expressway सहित अन्य सड़कों से भी जोड़ा जाएगा ताकि लोग आसानी से उत्तर प्रदेश से बिहार और पश्चिम बंगाल आ जा सकें। इतना ही नहीं, जब यह expressway पूरी तरह बनकर तैयार हो जाएगा तब पश्चिम बंगाल के लोगों के लिए यूपी के प्रमुख शहरों के साथ साथ दिल्ली भी आना जाना आसान हो सकेगा। बात करें इस expressway की लागत की तो आपको बता दें कि NHAI द्वारा इस पूरे expressway की लागत लगभग छह से सात हजार करोड़ रुपए आंकी गई है। तो ये था हमारा gorakhpur siliguri expressway. उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में हम कोई भी ऐसा वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।